इस बात को ठीक से याद रख लें, सुधा चुनाव केवल एक साल के लिए है। कौन जीतेगा कौन हारेगा मैं नहीं जानता, लेकिन सुधाकर सिंह यहाँ पाँच साल रहेंगे, मुझसे टकराना होगा, इस बात को याद रखना है। बन जाने के बाद भी ऐसे लोगों का घुटनों पे लाना मुझे अच्छी तरह से मालूम है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News. मैं हूँ आपके साथ रितेश शर्मा। बिहार में चार सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं। इसी बीच कैमूर की ramgarh सीट से आरजेडी प्रत्याशी अजीत सिंह के लिए उनके बड़े भाई और बक्सर से राजद के सांसद सुधाकर सिंह ने खुलेआम धमकी भरे लहजे में बयान दिया है। सुधाकर सिंह ने कहा है कि इस चुनाव में जो भी हो वो ramgarh में अगले पांच साल तक रहेंगे और किसी से भी टकराने से पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने कार्यकर्ताओं से कहा है कि 2020 वाली गलती नहीं करेंगे, अगर कोई गुंडागर्दी करता है तो उसे सबक सिखाया जाएगा। बता दें कि बिहार में उपचुनाव के लिए चुनाव प्रचार जोरों पर है। कैमूर की ramgarh सीट से आरजेडी ने अजीत सिंह को अपना उम्मीदवार बनाया है। अजीत सिंह आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे और सांसद सुधाकर सिंह के छोटे भाई हैं। सुधाकर सिंह ने अपने भाई के लिए प्रचार करते हुए एक सभा में विवादित बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि मैं यहाँ पांच साल रहूंगा, गुंडों को सीधा करना जानता हूं। सुधाकर सिंह ने आगे कहा है कि इस बात को ठीक से याद रख लें, उपचुनाव केवल एक साल के लिए है, कौन जीतेगा कौन हारेगा मैं नहीं जानता, लेकिन सुधाकर सिंह यहाँ पांच साल रहेंगे, मुझसे टकराना होगा, इस बात को याद रख लें। सांसद के सामने विधायक होता कुछ नहीं है, ये भी याद रखें कि बन जाने के बाद भी ऐसे लोगों को घुटने पर लाना मुझे अच्छी तरह से आता है, ऐसे गुंडों को सीधा करना जानता हूं। तो सुधाकर सिंह ने खुली धमकी दी है कि 300 बूथों पर बीजेपी वालों को लाठी से पीटेंगे। अपने भाई को जीत दिलाने के लिए सुधाकर सिंह ने मंच से ही खुली धमकी दे दी। एक सांसद के सामने कहा कि विधायक की कोई औकात नहीं होती है, अगर बीजेपी वाला जीत भी गया तो उसे घुटने पर लाना मुझे आता है, ऐसा सुधाकर सिंह ने कहा है। तो गुंडागर्दी करेंगे तो 300 बूथों पर लाठी से पिटवाएंगे, ये सुधाकर सिंह के बोल हैं। उन्होंने कहा है कि पिछली बार वाली गलती नहीं करेंगे। 2020 में तीन जगह ही लाठी से पिटाए थे लोग, लेकिन इस बार चुनाव में गुंडागर्दी हुई तो 300 बूथों पर लाठी से पिटवाएंगे, ये याद रखना। उन्होंने कहा है गर्म मिजाज का आदमी हूं, इसका उदाहरण लोगों ने देखा है। जब बिहार में आरजेडी की नीतीश कुमार के साथ सरकार बनी थी तो उस सरकार में मुझे कृषि मंत्री बनाया गया था, वहां भी मैं मुख्यमंत्री के सामने तन गया था।
इस बात को ठीक से याद रख लें, सुधा चुनाव केवल एक साल के लिए है। कौन जीतेगा कौन हारेगा मैं नहीं जानता, लेकिन सुधाकर सिंह यहाँ पांच साल रहेंगे, मुझसे टकराना होगा, इस बात को याद रखना है। और विधायक सांसद के सामने होता कुछ नहीं, इस भी बात को याद रखें। बन जाने के बाद भी ऐसे लोगों का घुटनों पे लाना मुझे अच्छी तरह से मालूम है, ऐसे गुंडों को सीधा करना।
और पिछली बार वाली गलती नहीं करेंगे, बीस वाली, बीस वाली गलती नहीं करेंगे। पिछली बार बीस में तीन जगह ही लाठी से पिटाए थे लोग। इस बार चुनाव में गुंडागर्दी करेंगे तो तीन सौ बूथ पर ये पिटाएंगे लाठी से, याद रखना है।
अब इसको लेकर के BJP ने हमला बोल दिया है राजद पर। उन्होंने बोला है कि राजद मतलब रगरग में गुंडई। सुनिए राजद के अध्यक्ष जगदानंद सिंह के सुपुत्र और सांसद सुधाकर सिंह अपने सगे भाई को गद्दी पर बिठाने के लिए भाजपा कार्यकर्ताओं से मार काट की धमकी दे रहे हैं। ramgarh उपचुनाव में हार की हताशा ने इनकी असली चेहरा सामने ला दिया है। वंशवादी लोकतंत्र को ठोकतंत्र बनाना चाहते हैं। ये राजद वाले के गुंडई का बाई कबो न जाई, ऐसा BJP की तरफ से कहा गया है। आपको बता दें कि ramgarh सीट पर महागठबंधन की तरफ से आरजेडी प्रत्याशी अजीत सिंह मैदान में हैं। उनके खिलाफ एनडीए समर्थित BJP प्रत्याशी अशोक कुमार सिंह, बीएसपी के सतीश कुमार सिंह यादव और प्रशांत किशोर की जनसुराज पार्टी के सुशील कुशवाहा चुनाव लड़ रहे हैं। चारों सीटों पर 13 नवंबर को वोटिंग होगी और 23 नवंबर को नतीजे आएंगे। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। Darsh News के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।